Welcome back to my YouTube channel. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, कल मैंने एक वीडियो डाला था Shift-1 का रीशेड्यूल का, जिसमें मैंने कुछ गलत बता दिया तो उसके लिए सॉरी, और मैं उस वीडियो को भी डिलीट कर दूंगा। तो ये वीडियो होने वाले कि एनटीपीसी जो Shift-1 का रीशेड्यूल हुआ है एग्ज़ाम, ठीक है, उसमें एंड Shift-1 वाला को कितना ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, तो मैं उसका एक एक पॉइंट बताऊँ कितना ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, क्या इसका Cutoff पे इफेक्ट पड़ सकता है क्या नहीं, क्योंकि Shift-1 कितना होगा सब कुछ मैं बताऊंगा। तो पहले तो उन लोगों को कितना फ़ायदा हो सकता है पहले सुन लीजिए। उन लोगों को सब कुछ पता है, उन लोगों को सब कुछ पता है मीन्स उन लोगों को पता है पैराग्राफ का लेबल कैसा है, उसको पता है कि लास्ट टाइम मैंने कितना गलती किया और कैसा गलती किया, पैराग्राफ का लेबल कैसा है, कितना रीटाइप मारने के लिए क्या प्रेस करना, उन लोगों को मतलब सब कुछ का आइडिया है, उसका अपना वीकनेस से लेके पॉइंट सब पता है, ठीक है, सब कुछ पता है उन लोगों को। इस बार उन लोग जो जो मतलब उन लोगों का कमजोरी हुआ, मतलब जो जो उन लोग गलत किया बहुत जन, उन लोगों को इवन पता है कितना स्ट्रोक मारना है, कैसे मारना है, कि, किस लेवल का पैराग्राफ आ रहा है, सब उसको पता है। बैक स्पेस का यूज़ हो रहा है, हाईलाइट्स का हो रहा है कि नहीं, ऑटो स्क्रॉल था कि नहीं, सब अब उन लोगों के पास नॉलेज आ गया, ठीक है। अब क्या होता है कि बहुत सा Candidate जो शुरू से माइंडसेट लेके चलता है कि पहले ये होगा कि नहीं होगा, ये होगा कि नहीं, अब उन लोगों को ये आइडिया है कि हाईलाइट्स नहीं था, ऑटो स्क्रॉल नहीं था, सब आइडिया था, एक से दो बार करना पड़ा था, ठीक है, रीटाइप के लिए इंटर प्रेस करना पड़ा था, ये सब आइडिया है। पैराग्राफ मैंने लास्ट टाइम कहाँ गलती कर दिया था, किस तरह से टाइपिंग करना चाहिए, मैंने एक मिनट में कैसा वार्म अप किया था, सब कुछ उन लोगों को अब आइडिया हो गया, ठीक है। मतलब आप समझिए, इसका पहले जो एग्ज़ाम दे के आया था वो लोग वार्म अप करके आया, मजाक नहीं कर रहा हूँ, वो बस जो कैंसिल हुआ वो अलग बात है, उन लोगों के साथ सॉफ्टवेयर ऐसा था गलत हो गया था, मतलब सॉफ्टवेयर मिला नहीं था रिटाइप करने के लिए, जो सॉफ्टवेयर इशू था, टेक्निकल इशू बोल सकते हैं एरर, लेकिन हाँ वो एरर किसी यूज़फुल हुआ तो साइड वो मतलब जो उस एरर से एग्ज़ाम कैंसिल हुआ तो Shift-1 लोगों के हित में गया, मतलब बोल सकते हो प्रॉफिट ही हुआ, नुकसान कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। अगर फाइनेंशियल छोड़ के देखा जाए तो कुछ ज़्यादा नहीं, अगर उस उतना औसत नुकसान सबके साथ होकर इतना बड़ा मतलब बोल सकते हैं मतलब फ़ायदा देने वाला है, प्रॉफिट होने वाला होता है, उतना फाइनेंशियल नुकसान छोड़ के, मतलब आप जो किराया वगैरह का बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, उसको छोड़ के इतना अच्छा फ़ायदा होने वाला है तो वो काफ़ी अच्छा होना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इफेक्ट Cutoff में इफेक्ट पड़ेगा तो इफेक्ट पड़ सकता है, मैं नहीं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट पड़ेगा, लेकिन हाँ कुछ बोल सकते इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन हाँ उन लोगों को जो टाइपिंग वाला है कि अगर सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ Candidate क्वालिफाई करेंगे टाइपिंग से, वो हम गारंटी बोले Shift-1 वाला होना चाहिए और होगा भी। उन लोगों को सब चीज़ का आइडिया है, जो मतलब जो डर भी रहे थे ना कि मेरा 28 था इधर नहीं हो रहा, अब उसके पास अलग से कॉन्फिडेंट आ गया है, ठीक है। उसको पता है कि जाके मुझे एक मिनट में ऐसा कीबोर्ड चेक करना है, थर्टी सेकंड जो देगा या एक ही मिनट उसमें भी दे, क्या करना है उसको सब आइडिया, पैराग्राफ कैसे है, कैसे कैसे सबसे इंपॉर्टेंट कैसे फॉर्मेट मिलता है उसको सब पता है। तो इस कारण उन लोगों को पॉजिटिव आएगा, बहुत ज़्यादा Candidate Shift-1 वाले से क्वालिफाई करेंगे, जिस कारण बोलो Candidate मतलब Cutoff पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन बहुत माइनर से आप बोल सकते हो, बहुत मतलब नेग्लिजिबल है, उसको उतना नहीं बोल सकते। लेकिन हाँ Candidate अगर बोलेगा क्वालिफाई होगा तो Shift-1 वाला Candidate ज़्यादा क्वालिफाई करेगा 27 अगस्त को जो एग्जाम है, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। और Cutoff पे कुछ खास इफेक्ट नहीं लगता मुझे पड़ने वाला, ठीक है। मार्क्स तो उसका वही रहने वाला है, ठीक है। जिसका हाँ ये बोल सकता है जो 28-30 के आसपास मार्क आया वो अब ज़्यादा थोड़ा इम्प्रूव करेगा। मान लीजिए जितना भी Candidate हो उसका 10% मान लीजिए ज़्यादा होगा तो होगा, किसी को होगा तो उतना नेग्लिजिबल है ना, उतना चलता है, लेकिन Cutoff पे मायने इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ वो लोग क्वालिफाई Candidate का Shift-1 से ज़्यादा होने वाला है, बस इतना ज़्यादा फ़ायदा होने हो सकता है। और जो Shift-1 का Candidate को इससे फ़ायदा नहीं हो रहा फिर तो फिर मुश्किल है, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि Shift-1 वाला इस बार जो, जो भी झेले हैं वो इस बार पूरा वसूल लेने वाले हैं 27 अगस्त को। बस यही था वीडियो में, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कल या परसों मैं एक वीडियो लाऊंगा कि ज्वाइनिंग लेटर में क्या-क्या होता है। तो ज्वाइनिंग लेटर में क्या-क्या वीडियो होता है, क्या-क्या होता है, मैंने सब कुछ रखा हुआ है ज्वाइनिंग लेटर के अंदर जो जो होता है मैंने सबका जेरोक्स करके रखा था। तो मैं दिखाऊंगा क्या होता है, आपको कहाँ करना होगा, ज्वाइनिंग लेटर में कहाँ भागना होगा, कौन से कॉलेज जाना होगा, एस डी ओ पास जाना होगा, कितना गैजेटेड रैंक का ऑफिसर पास जाना होगा, मैं सब बताऊंगा आपका ज्वाइनिंग लेटर पे वीडियो बनाऊंगा तब। तो बताइएगा वीडियो कैसा लगा, कमेंट कीजिएगा। अगर इनकेस कोई भी डाउट होता है तो मैं हर कमेंट का रिप्लाई नहीं दे सकता, लेकिन सेम कॉमन कमेंट का मैंने एक में रिप्लाई दे देता हूँ, तो उससे आप समझ जाइए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।